बढ़ों को मेरा चरंट स्पार्श और चोटों को मेरा प्यार आए जानते हैं कि 17 जन्वरी को 17 जन्वरी के बाद शनी का ये गोचर हम सब के लिए क्या सौगात लेकर आया है 17 जन्वरी के बाद मार्च दो हजार पच्चिस तक कुम्भ मकर और मीन राशी वालों को शनी देव कही न कही थोड़े से यहां पर कश्ट देते वे नजर आ रहे हैं तो आएए जानते हैं हमारे जोते शास्त्र के अनुसार शनी देव इन्हें घोर कश्ट क्यों देंगे और शनी कुंडली मेश देखिए एक चीज को समझेए कि शनी देव हमारी जनम कुंडली मेश जिस घर में भी बैठते हैं तो उस घर का वो कुछ नहीं बिगाडते हैं लेकिन उस घर से जिस पर दृष्टी पढ रही है कही न कहीं वहा के लिए चिज़े वो बिगाड देते हैं अगर 1st house में शनी देव बैठे हैं तो 7th house पर उनकी दृष्टी पढ़ेगी जो की कही ना कहीं 7th house से related जो भी सुख हैं उसको खराब करने का कार्य करेंगे अगर जनम कुंडली में शनी देव खराब है तो शनी कुंडली में मैं फिर से आपको समझाते हूं कि जिस घर में बैठते हैं उस घर को ठीक रखते हैं लेकिन जिस घर को देखते हैं उनको तकलीफ देते हैं इसलिए शनी के महादशा तथा अंतरदशा में अपने कर्म को ठीक रखना हम सब के लिए बहुत ही जादा जरूरी होता है तो आये जानते हैं कि शनी देव 17 जुनवरी को जब राशी परिवर्तन कर कुम राशी में प्रवेश करेंगे तो हम सब के लिए क्या सौगात लेकर आएंगे हमारे जोतिष शास्तर में शनी देव को विशेश थान प्राप्त है शनी देव को पापी और क्रूर ग्रह भी कहा जाता है लेकिन ऐसा नहीं है कि शनी देव सिर्फ अशुब फल देते हैं सिर्फ बुरा करते हैं, क्योंकि शनी देव क्या है, करम फल दाता है, आप जैसा करम करेंगे, वैसा शनी देव आपको फल देंगे, शनी देव शुब फल भी देते हैं, शनी देव के शुब होने पर व्यक्ति का भाग्योदे इतना अच्छा होता है कि उसने सोचा ही नहीं हो शुफल की प्राप्ति होती हुए यहां पर दिख रही है, तो आईए जानते हैं कि शनी देव के राशी परिवर्तन से किन राशियों को मिलेंगे, शुफल और किन राशी वालों का रहना होगा, महत जादा सावधान, सबसे पहले शुरू करते हैं मेश राशिशे, शनी देव क्योंकि आपके करमेश भी है, लाभेश भी है, आपकी जनमकुंडली में और आपके आमदनी के भाव में जा रहे हैं, इसलिए मेश राशी या मेश लगन के जातकों की आमदनी यहां पर बढ़ती भी नजर आ रही है, इनको मेहनत बहुत करनी पड़ेगी, लेकिन कहीं न कहीं शनी देव इनसे कड़ी मेहनत करवा कर आपकी आमदनी को बढ़ाएंगी भी जरूर, आपके प्रयास आपको सफलता जरूर देंगे, नौकरी के कारग्र होने की वज़े से, जो बहुत टाइम से खाली बैठे हुए थे, जिनके पास नौकरी नहीं थी ना, उनको नौकरी भी यहां मिलते भी नजर आ रहे हैं, उनकी आमदनी के रस्ते यहां पर खुलते भी नजर आ रहे हैं, अगर आप बिसनस में हैं, तो यह समय आपके लिए बहुत अच्छा है, जो लोग चम्डे का, लोहे का, पेट्रोल का, या स्टील का, या किसी क्यामिकल का, या फिर मैं कहूँ प्रॉपर्टी का काम करते हैं, यह समय, यह पीरिड आपके लिए शनी देव अच्छा फल देंगे, पैसा आएगा आपके पास, और आने के साथ में टिकेगा भी, लेकिन आपकी जन्म कोंडली में शनी ग्रह अच्छे होने चाहिए इसके लिए, इस टाइम आपको जो ध्धान देना है, वो देना है अपनी सिहत के ओपर, क्योंकि सेहत यहाँ पर थोड़ा सा गड़डा रही है, आपकी सेहत थोड़ा सा आपको परिशान कर सकती है, क्योंकि शनी देव की द्रिष्टी लगन पर रहेगी, और अपनी नीच राशी यानि की मेश राशी पर आपका गुसा बहुत जादा बढ़ता हुआ है नजर आ रहा है और जितना गुसा आप करेंगे इस पीरेट में उतनी ही आपकी सेहत खराब होती है नजर आ रहे है, आपको ऐसा लगेगा कि आपका आप करना चाहते हैं लेकिन आपका फोकस नहीं हो रहा है या फिर आपकी सेहत आपको गवाही नहीं दे रही है तो आप अपनी सेहत का ध्यान रखिए बाकि सब अच्छा अच्छा होता चला जाएगा, अगर आप किसी उच्छ शिक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है जो उसतरी गर्वती है वो अपना खास तौर से ध्यान रखें क्योंकि शनी की द्रिष्टी आपके पंचम भाव पर रहेगी, कोई भी छोटी से छोटी दिक्कत हो तो आप प्लीज डॉक्टर के पास जाएए, डॉक्टर की सला जरूर लीजिए, इस समय किसी से बेवजा उलजना आपके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, आपके रिष्टे खराब हो जाएंगे, धन के साथ सम्बंध भी खराब हो जाएंगे, नहीं तो आपके लिए चीजे इतनी बिगड़ जाएंगे कि आपको बाद में लगेगा कि मैंने ऐसा क्यों किया, तो आप बेकार के इन चकरों से दूर रहें, अपने रिष्टों को मजबूत करके चलिए, ये बहुत ज़रूरी है, आप पुराने रिष्टों को भूल जाएंगे, और अगर आप ऐसा करेंगे, कि पास्ट में किसी ने आपके साथ अच्छा किया था और आप उसको भूल ग ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, पारिवारिक समस्य आएं, अगर आएं, आपको लगरा है ज़ादा आ रही है, तो परिवार में जो भी बड़ा है, उससे सला मश्वरा लेकर ही आप अपनी लाइफ का सॉलुशन निकालिए, खुद ही बड़े बनकर डिसीजन मत ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए, तो मेश राशी पर शनी की अशुब नीच द्रिष्टी पढ़ने वाली है, ये तो हम सब समझ गए और शनी की द्रिष्टी से मानसिक और शारिरिक कष्टों में वृद्धी हो सकती है, जिसकी वज़े से आपको कई तरह की परिशानि का सामना करना पड़ सकता है, आपकी अर्निंग, अगर मैं बोलो, आपकी आए की अपेक्षा में खर्चे जादा रहेंगे, अर्निंग का एक्सपेंडिचर जादा, जिसकी वज़े से आपकी फिनेंशल स्थिती थोड़ी सी खराब हो सकती है, साती शनी का पाया भी लोहा है जो आपकी भाग्युनती में विग्न और बाधाये उत्पन कर सकता है, पिता के साथ आपके संबंधों का थोड़ा सा ध्यान रखिए, किसी भी तरेके के वाद विवाद से अपने आपको बचा के रखिए, शनी की वज़े से आकिसमिक खर्च यहां पर होते में नजर आ रह इसलिए 22 April से गुरु की इस राशी में स्थित होने से आपको कही न कहीं थोड़े भूत शुब समाचार मिलने के यहां पर योग दिख रहे हैं, आपका मान सम्मान में वृद्धी होते भी नजर आ रहे हैं और खर्चे थोड़ा सा आपके कम हो सकते हैं यहां पर बस आपको यहां पर लाव होते वे नजर आ रहा है